एप्पल ने रिलीज कर दिया iOS 17.4.1 और ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है। अप्रॉक्सीमेटली तीन से चार दिन से हम लोग वेट कर रहे थे कि एप्पल कब इस अपडेट को रिलीज करेगा, because इसमें काफी ज्यादा बग फिक्सेस थे। अब यहाँ पे एप्पल ने जो है मेंशन कर दिया कि बग फिक्सेस के लिए ये अपडेट है, लेकिन क्या बग फिक्सेस है उसके बारे में कुछ भी नहीं बताया है। अपडेट Size के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं तो यहाँ पे जो है 406.5 MB मेरे iPhone 15 Pro Max पे आप लोगों को जो है ये अपडेट Size देखने के लिए मिलता है और वेरी कर सकता है अगर आप किसी पुराने फोन से आ रहे हो, पुराने अपडेट से आ रहे हो तो ये जो है यहाँ पे डिफर कर सकता है। एंड सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज, अगर अपडेट ज्यादा हो या कम हो तो वो एक बड़ा डिफरेंस जो है आपके इंस्टॉल पे नहीं करने वाला। लेकिन काफी सारी चीजें जो आप लोगों के साथ डिस्कस करनी है। आगे बढ़ते हैं, Settings में चलते हैं। बिल्ड Number हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो मैंने जो है इसको यहाँ पे अपडेट कर लिया 17.4.1। बिल्ड Number आप लोग यहाँ पे देख सकते हो 21E236, ये आपको जो है 17.4.1 का बिल्ड Number देखने के लिए मिलता है। अब यहाँ पे मॉडम Firmware की हम लोग अगर हम लोग बात करें तो मॉडम Firmware है 1.55.04, जो कि बिल्कुल सेम है जो 17.4 में था। कोई भी आपको मेजर चेंज देखने के लिए नहीं मिलता है। अवेलेबल Space की बात कर लेते हैं। अपडेट करने से पहले 97.54 जीबी थी और अपडेट करने के बाद हम लोग यहाँ पे Settings में देखें तो वो है 95.86 जीबी। तो अप्रॉक्सीमेटली डेढ़ दो जीबी कम हुई है, ज्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है। बट विद टाइम दो से तीन दिन में जो है ये जो अपडेट है ये भी मतलब you know जो Size है अवेलेबल Space का वो भी विद टाइम जो है कम हो जाएगा। स्टार्टिंग में जो आपको ज्यादा डिफरेंस देखने के लिए मिलता है। आगे बढ़ते हैं, What's New के बारे में हम लोग बात करते हैं तो 17.4.1 में मेन चीज एप्पल ने लिखी है इंपॉर्टेंट बग फिक्सेस और सिक्योरिटी अपडेट्स। अब यहाँ पे हम लोग जो है एप्पल की वेबसाइट पे चले जाते हैं तो सिक्योरिटी अपडेट्स में 17.4.1 में आप लोग देख सकते हो डिटेल्स कमिंग सून। एप्पल ने यहाँ पे जो है कुछ भी मेंशन नहीं किया। टेन एस से लेकर फिफ्टीन प्रो मैक्स तक जो है ये सिक्योरिटी अपडेट अवेलेबल है। तो बेसिकली सिक्योरिटी अपडेट्स अभी तक एप्पल ने मेंशन नहीं करे हैं। और बाकी अपडेट में क्या है बग फिक्सेस, तो देखो यार जो भी एप्पल ने बग फिक्सेस कर रहे हैं वो इंटरनली है। जो बग फिक्सेस 17.4 में थे एक क्लॉक से रिलेटेड था एंड एक स्पेशली कॉन्टैक्ट में, मतलब जब भी किसी का कॉल आता था तो जो स्क्रीन है वो फ्लिकर करती थी, वो अभी तक सॉल्व नहीं हुआ 17.4.1 में। एंड मे बी ये इशू अभी तक एड्रेस ही नहीं किया गया, जिसको एड्रेस करना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखते हैं आगे क्या होता है। बाकी नेटवर्क्स वगैरह से रिलेटेड मॉडम Firmware की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे कोई भी नया मॉडम Firmware नहीं है। जो 17.4 पे performance थी वो आपको सेम देखने के लिए मिलती है, उसके अलावा कोई भी यहाँ पे जो है चेंजेस नहीं है। आगे बात करते हैं performance की। तो देखो यार performance के बारे में बात करना थोड़ा सा भी डिफिकल्ट हो जाएगा, जैसे मैं आप लोगों को हर बार बोलता हूँ। वैसे ऐप क्रैशेस वगैरह स्मूथ बिल्कुल 17.4 की तरह ही है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे जो है गीकबेंच के स्कोर एक बार चेकआउट कर लेते हैं, ये सारा कुछ जो है इजीली कंप्यूट कर देंगे। तो स्कोर मैंने ऑलरेडी जो है देख लिए थे 17.4 पे अगर आप लोग देखोगे तो 2975 सिंगल कोर स्कोर था और 7556 मल्टी कोर स्कोर था। अब यहाँ पे 17.4.1 में अगर आप लोग देखोगे तो 2935 यहाँ पे जो है सिंगल कोर स्कोर है, थोड़ा सा यहाँ पे जो है कम हुआ है, और 7207 मल्टी कोर स्कोर ये भी जो है यहाँ पे कम हुआ है। तो थोड़ा बहुत हम लोगों को जो है यहाँ पे डिफरेंस देखने के लिए मिलता है, जो कि हर बार चलता भी है। एंड उसके बाद अगर मैं यहाँ पे जीपीयू की भी बात कर लूँ तो जीपीयू की अगर हम लोग यहाँ पे हिस्ट्री में चले तो आप लोग देख सकते हो पहले था 27735, यहाँ पे two seven five eight zero, तो थोड़ा बहुत जो है यहाँ पे डिफरेंस आ ही जाता है। 17.4 का आप लोग जो है स्कोर देख सकते हो। बाकी इतनी जल्दी बात करने का कोई फायदा नहीं, जब आप लोगों के लिए review वीडियो आएगी तब हम लोग थोड़ा और डिटेल में बात करेंगे। आगे बढ़ते हैं और चीज़ों के बारे में बात करते हैं, जैसे कि Battery Life. अब देखो आपको पता है जब 17.3 का मैंने एक अपडेट किया तो मेरी बैटरी हेल्थ जो है एक परसेंट से नीचे चली गई थी। अब यहाँ पे हम लोग जो है सीधा क्या करते हैं, बैटरी में चलते हैं, यहाँ पे बैटरी हेल्थ में चलते हैं, तो मेरी जो है 99% आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, एक परसेंट गिर गई थी। दो अगर आप मेरा साइकिल काउंट देखोगे तो वो सिर्फ अभी 149 है, उस पर भी वन, वन परसेंट जो है मेरी यहाँ पे गिर गई थी। और बहुत लोगों का साइकिल काउंट शायद ज़्यादा होगा तब भी बैटरी हेल्थ हंड्रेड परसेंट होगी, because ये डिपेंड करता है कि आपका फ़ोन आप कितना यूज़ कर रहे हो, फ़ोन कितना हीट कर रहा है, और जो केमिकल कंटेंट आपकी लिथियम आयन बैटरी के अंदर है वो कितना जल्दी डिग्रेड हो रहा है। तो सारी बैटरी हेल्थ जो उसके ऊपर डिपेंड करती है। बाकी Battery Life भी जो है अभी तक अच्छी चल रही है, मतलब मेरे को ज़्यादा टाइम नहीं हुआ अपडेट किए, अप्रॉक्सीमेटली मैंने सुबह के तीन चार बजे किया था और पाँच छः घंटे फुल फ्लेज यूज़ तो नहीं किया, लेकिन you know उसके बाद सुबह उठने के बाद छः सात बजे के बाद मैंने जितना भी यूज़ किया तो अभी तक सब कुछ सही चल रहा है। बट मेन you know जो भी review रहेगा वो मैं आपको आने वाले तीन से चार दिन में बताऊंगा। बाकी ऐसा मेरे को कोई भी जो है बग देखने के लिए नहीं मिला जितना अभी तक मैंने यूज़ किया है। जो भी होगा मैं आप लोगों को जो है आगे बताऊंगा। और अगर मैं बात करूं कि आपको इंस्टॉल करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, तो अभी इंस्टॉल मत करो 17.4.1। सिक्योरिटी अपडेट है मैं समझता हूं, लेकिन दो दिन का वेट कर लो, आप लोगों के लिए जो है review वीडियो आ जाएगी एंड उसमें आपको सारा कुछ जो है डिटेल में पता चल जाएगा। बस ये थी मेरी आज की वीडियो। इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लेना। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Take care, bye.